So Hello Guys, Welcome to my YouTube Channel तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि आप जो एलग्रो जो अपने वीडियो एडिटिंग में जो एलिमेंट यूस करते हैं वो आप कहां से डाउनलोड कर सकते हैं वो सारा कुछ मैं आपको इस वीडियो में पूरा बताने वाला हों दोस्तों उन arranged से जो है वीडियो में काफी अच्छे एलिटिंग होते हैं और वीडियो जो है देखने में काफी बढ़िया लगने लगती है जो आप बोलते हैं वो यह animation होता है तो वीडियो देखने वाले को भी अच्छा लगता है और वो आपकी वीडियो को पूरा watch करता है उसे भी देखने में अच्छा लगता है तो दोस्तों आप यह element कहां से download कर सकते हैं कैसे अपने वीडियो में use करना है वो सब मैं आपको इस वीडियो में पूरा बताने वाला हूँ तो वीडियो को पूरा last tag देखते रहिए और दोस्तों चैनल पर नई हो तो चैनल को भी subscribe कर देना क्योंकि YouTube से related आपको AC और वीडियो भी इस चैनल पर आपको मिलती रहेंगी तो चले दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपना काइन मास्टर अप्लिकेशन ओपन कर लेना है ओपन करने के बाद आपको यहां पर एक new project ले लेना है मैं आपको दिखाने के लिए कर रहा हूँ उसके बाद आपको यहां जो shop वाला आइकन दिख रहा है इस पर आपको simply क्लिक कर देना है इस पर क्लिक करने के बाद इस तरह सा dashboard ओपन हो जाएगा उसके बाद आपको यहां overlay वाला option मिल जाएगा इस पर आपको क्लिक कर देना है तो यहां से ही आपको इनको download कर लेना है download करने के लिए आपको इन पर tap कर देना है और यहां पर आपको एक download का option मिल जाएगा इस पर click करके आपको इससे download कर लेना है इस तरह से आपको इससे download कर लेना है तो आपको इसको animation कैसे करना है वो भी मैं आपको आगे वीडियो में बताने वाला हूँ तो वीडियो को आप देखते रहें तो यहाँ पर आपको बहुत सारे elements मिल जाएंगे तो आप यहाँ से आपको जो भी elements चाहिए वो आप download कर लिजे तो कुछ elements ऐसे जो की पहले से animated है आपको उनको कुछ करने की जरूत नहीं है वो जो पहले से animated है तो आपको बस अपने वीडियो में यूज करने है और कुछ animation ऐसे हैं जिनको आपको animate करना पड़ेगा वही आपको animation में जाकर तो मैं आपको दिखा रहा हूँ यह से आपको करना है आपको उन्हें animate करना है कुछ इस तरह से देख सकते हैं तो दोस्तों आप इस तरह से अपने वीडियो के लिए जो best element है जो एल्गरो यूज करता है वो element यहां से डाउनलोड कर सकते हैं और अपने वीडियो में यूज कर सकते हैं दोस्तों इससे आपके चैनल पर कोई भी copyright नहीं आएगा तो दोस्तों आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना चैनल को भी सब्सक्रेब कर देना और कमेंट बोक्स में जाकर एक अच्छे सा कमेंट कर देना आपको वीडियो कैसे लेगी तो दोस्तों मिलते हैं के लिए वडियो मैं तब तक के लिए जाहिन बंदेमात रहों